नमस्कार दोस्तों, आज हम अपनी साइट पे सर्विस staicase यानी कि सर्विस के जीने का मार्किंग करने वाले हैं। सिंपल जीना है ये। तो ये वीडियो पूरा देखने के बाद दोस्तों आप भी कहीं भी जीने का निशान लगा सकते हैं आसानी से। मैं आपको बिल्कुल आसान भाषा में बताऊंगा। तो जैसा कि आप दीवार पे देख पा रहे हैं, हमने मार्किंग किया हुआ जीने का। तो ये किस हिसाब से हमने रखा है, क्या-क्या मार्जिन हमने इसमें छोड़ा है और किस तरह से पूरा कैलकुलेशन हम करते हैं, इस वीडियो में आपको मैं बताऊंगा। तो दोस्तों सबसे पहले ये देखिए, हमारा जो राइजर है यहाँ पे छः इंची है और जो स्टेप है वो है हमारा दस इंची। ये हमारी स्टार्टिंग पॉइंट है दोस्तों, ये हमारा फ्लोर लेवल है जहाँ से हमारा बिल्डिंग का फ्लोर है। उसके बाद ये हमारे स्टेप हैं। तो हम जो स्टेप लेके चलते हैं दोस्तों वो ओड यानी कि विषम संख्या में लेके चलते हैं, जैसे एक, तीन, पाँच, सात, नौ, इस तरह से। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, जिस जगह पे आपको सीढ़ी चढ़ाना है उसकी लंबाई, उसकी चौड़ाई और उसकी हाइट आप नाप लें। उसके बाद जैसे आपकी हाइट आप रख रहे हैं छः इंची, तो टोटल जो हाइट है जो आपकी ऊपर छत पे जा रही है उसके हिसाब से को उस हाइट को आप छः इंची से डिवाइड कर दें, आपके पास आपके स्टेप निकल के आ जाएंगे, कितने स्टेप आएंगे और कितने इंची के आएंगे। उसके बाद दोस्तों चौड़ाई में जैसे मान लीजिए छः फीट में आप चढ़ा रहे हैं तो तीन तीन फीट हो गया, तीन फीट का, तीन फीट का। अगर आप उसके बीच में छः आठ इंची जगह देना चाहते हैं तो उतना वो दोनों स्टेप में से आप आधा आधा कम कर लेंगे। उसके बाद दोस्तों आता है स्टेप जिस पे हम पैर रख के चढ़ते हैं। तो जितनी लेंथ है उस पे आपको जितना भी आपको स्टेप चाहिए, दस इंची, बारह इंची, चौदह इंची, लेंथ में जो भी आपका साइज़ आता है आप उससे डिवाइड करके आपकी जो लेंथ है, आपकी जो स्टेप है उसका साइज़ आ जाएगा कि कितना चौड़ाई का आपको स्टेप मिलेगा। तो इस तरह सबसे पहले आप मेजरमेंट करें, उसको डिवाइड करें। उसके बाद दोस्तों हमें दीवार पे सीमेंट का घोल लगा करके इस तरह से हमारा जो स्टेप और हमारा जो राइजर है उसकी मार्किंग करनी है गुनिये की मदद से। तो जहाँ से हम स्टार्ट करेंगे पहला स्टेप, वहाँ से हम मार्किंग करना स्टार्ट करेंगे। वाटर लेवल लगाएंगे, वाटर लेवल से हम सारे स्टेप का, जैसे हाइट हमारा छः इंची है तो छः इंची के हिसाब से हम पूरा वाटर लेवल एक साइड में लगा लेंगे दीवार पे। उससे हम सूता बांध के भी दोस्तों इसको कर सकते हैं। जैसे जिस दीवार पे हमारा स्टेप आ रहा है तो दीवार की जो लेंथ है उस पर एंड टू एंड हम जितने हाइट का स्टेप है उस पर हम वाटर लेवल उतार के सीधा सूता झाड़ कर भी ये जो मार्किंग हम कर रहे हैं वो कर सकते हैं। उसमें टाइम लगता है, तो आप इस तरह से कर सकते हैं, वो भी ऑप्शन है, वो भी आप कर सकते हैं। उसमें भी एक्यूरेसी आएगी और इसमें भी एक्यूरेसी आएगी, दोनों में आपको ध्यान से मार्किंग करनी है, तभी ये काम आपका ठीक होगा। तो जैसे ही हम पहला स्टेप है तो पहला स्टेप जो दोस्तों होता है वो काफ़ी अहम होता है, वहीं से हमारा स्टार्टिंग पॉइंट होता है और उसी पे हमें सारे मार्जिन लेके चलते हैं। जैसे फ्लोरिंग जो हमारी फर्श का जो पत्थर या टाइल आएगा उसका मार्जिन जैसे स्टैंडर्ड हम तीन इंची लेके चलते हैं। फिर स्टेप के ऊपर हमारा जो पत्थर या टाइल आएगा उसका हम दो इंची लेके चलते हैं। तो जो स्टार्टर है यानी कि पहला स्टेप है वो अहम होता है इसमें। तो अगर दोस्तों आप पहला स्टेप बिल्कुल ठीक लगा लेते हैं तो बाकी के स्टेप दोस्तों आप आसानी से लगा लेंगे, किसी तरह की आपको समस्या नहीं आएगी। मैं आपको एक डेमो करके दिखाता हूँ कि स्टार्टिंग वाला जो स्टेप है उसको आपको किन किन मार्जिन के साथ क्या क्या आपको पत्थर और टाइल का किस तरह से मार्जिन छोड़ना है, फ्लोरिंग का और जीने में जो लगेगा उसका किस तरह से कैलकुलेट करके आपको पहला स्टेप है उसको आपको किस साइज़ का रखना है, ताकि आपकी जो जो भी आप हाइट ले रहे हैं स्टेप की वो बिल्कुल एक्यूरेट और बिल्कुल ठीक आए। तो चलिए मैं एक डेमो करके आपको दिखाता हूँ। तो चलिए दोस्तों मैं आपको दिखाता हूँ कि जो स्टार्टिंग वाला स्टेप है उसके लिए आपको किन किन चीज़ों का ध्यान रखना है, क्या क्या मार्जिन्स लेके चलने हैं इसके अंदर। तो जैसे ही देखिए देखिए समझ लीजिए हमारा बिल्डिंग लाइन है, यहाँ से हम स्टार्ट करने वाले हैं। हमने पहले ऐसे चौकी छोड़ दी है, इतना हमारा समझ लीजिए हमारा चौकी का एरिया है इतना। तो यहाँ से हमारा दोस्तों आएगा पत्थर या टाइल जो फ्लोर पे लगेगा। तो इसका जो हम मार्जिन लेके चलते हैं दोस्तों वो लेके चलते हैं तीन इंची। यहाँ से हमारा स्टेप स्टार्ट हो रहा है, जैसे मान लीजिए अड़तालीस इंची चाहिए, ड्राइंग में दे रखा है यहाँ से यहाँ, तो इसको आप अड़तालीस नहीं लेंगे। ये दीवार जो है अगर आपने इस पर प्लस्तर कर रखा है तो आप इसको लेंगे पचास इंची, इसको आप लेंगे पचास इंची। अगर आपने प्लस्तर नहीं कर रखा है अभी, सिर्फ ब्रिक वर्क कर रखा है, तो आप इसको लेंगे दोस्तों इक्यावन इंची। अब ये कैसे लेना है मैं आपको बताता हूँ। ये है दोस्तों ड्राइंग में हमें एग्जैक्ट चाहिए जो साइज यहाँ से लेके यहाँ तक जो चौकी है। अगर यहाँ प्लस्तर हो रखा है तो इसके बाद इस पर पेंट होना है, इस पर कोई ज़्यादा मार्जिन जाएगा नहीं। तो इसको हम पचास क्यों करेंगे? अगर यहाँ हमारा प्लस्तर हो रखा तो ये जो पहला स्टेप है इस पचास पे क्यों स्टार्ट करना है, वो इसलिए दोस्तों इसके ऊपर हम पत्थर लगाएंगे उसका दो इंची मार्जिन होता है, और यहाँ भी हम पत्थर लगाएंगे। ये दोनों जो स्टेप का हम पत्थर या टाइल का मार्जिन लेते हैं वो दो इंची लेते हैं। तो जैसे मैंने यहाँ से जब मान लीजिए समझ लीजिए मैंने प्लस्तर कर रखा है तो यहाँ मेरे को अड़तालीस चीज़ चाहिए, यहाँ से पचास ले लूँगा। जब बाद में हम इस जीने में ये पत्थर लगाएंगे दो इंची ये कवर कर लेगा, तो ये फिर हमारा दोस्तों अड़तालीस ही बैलेंस बच जाएगा जो कि ड्राइंग में दे रखा है। अगर प्लस्तर नहीं है तो इक्यावन इसलिए करते हैं दोस्तों, सेम यही दो इंची इधर आएगा तो हमारा उनचास रह जाएगा, एक इंची का आप प्लस्तर का मार्जिन लेंगे फिर ये आपका अड़तालीस आ जाएगा। तो सबसे पहले आपको ये साइज चेक करना है प्लस्तर का और पत्थर का मार्जिन लेना। उसके बाद दोस्तों मेन आता है इसकी हाइट क्या रखेंगे आप। जैसे मान लीजिए हमारा छः छः इंची के स्टेप हैं, तो इसको आप छः अगर कर देंगे और यहाँ भी पत्थर टाइल नहीं लगा है तो आपने यहाँ से छः डाला, फिर ये दस डाला, ये छः डाला, ये दस डाला, ये छः डाला, ये दस डाला। ये मैं छः बाई दस इंची के स्टेप की बात कर रहा हूँ एक एग्जाम्पल के तौर पर। तो जैसे हम यहाँ तीन इंची टाइल या पत्थर लगाएंगे तो आपका ये तीन इंची बच जाएगा और यहाँ पे आपका मामला फंस जाएगा। तो इसके लिए आपको सिंपल सा मैं बताऊँ, जैसे मान लीजिए मुझे छः इंची लेना है एग्जाम्पल के तौर पे, तो छः इंची मेरा ये हो गया दोस्तों, छः इंची मेरा यहाँ दो इंची पत्थर लगा करके होता है।
तो और तीन इंची मेरा नीचे मार्जिन आएगा। तो इसको आपको लगाना है दोस्तों सात इंची। सात इंची किस तरह से वो मैं आपको अभी बताता हूँ। तो इसमें दोस्तों आपको क्या करना है, जितना भी आपका ये राइजर है पाँच इंची, छः इंची, सात इंची, जो भी आप ले रहे हैं उसमें से आपको दो इंची कम कर करके, जैसे मेरा छः इंची है तो मैंने दो इंची कम कर लिया, इसमें छः इंची साइज है, दो इंची कम कर लिया, मेरे पास बच गया चार इंची। तो चार इंची ये बच गया, प्लस जो आपका फ्लोरिंग का लेवल आएगा, आप दो ले रहे हैं, ढाई ले रहे हैं, तीन ले रहे हैं, तीन स्टैंडर्ड होता है वो हम लेके चलते हैं, तो मैं उसी के हिसाब से आपको बता देता हूँ। तीन ये मेरा ये आ गया, तो ये मेरे को स्टेप चाहिए फिनिश, उसमें से मैंने दो इंची कम कर दिया, ये मेरा पत्थर का है या टाइल का जो टॉप पे लगेगा, चार इंची बच गया, इसमें मैं ये प्लस तीन इंची कर दूंगा तो कितना हो गया सात इंची। तो पहला स्टेप हम सात इंची पे चढ़ा देंगे अगर हमें छः इंची का चाहिए। ऐसे कैलकुलेट कर सकते हैं, आपको जितने का भी चाहिए, पाँच छः सात, आप सिंपल ये दो इंची उसमें से कम कर लें, प्लस उसके अंदर आप ये कर दें जो आपका मार्जिन आ रहा है तीन इंची का, उतना पहला स्टेप आप स्टार्ट करेंगे। उसके बाद जो स्टेप है दोस्तों उसमें आपको कुछ नहीं करना, जितने का आपको फिनिश चाहिए वो ही आपको लेके चलना है। जैसे मैंने ये सात इंची डाल दिया, इसके ऊपर तीन इंची मेरा ये आ जाएगा फ्लोरिंग, ये बचेगा चार इंची, उसके बाद दो इंची आएगा तो मेरा छः हो गया। उसके बाद ये आपको छः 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 करने हैं। वो किस तरह देखिए, ये ये हमने टाइल पत्थर लगाया, चार बचा, चार में हमने ऊपर इस टॉप पे दो दो इंची का टाइल या पत्थर लगाया, छः हो गया। उसके बाद ये अब क्योंकि हमने छः डाला है तो ये जब ये दो इंची ये आया तो ये भी चार बच गया। फिर जब इस पे हाँ इस पे हम पत्थर डालेंगे तो ये ओरिजिनली फिर वहीं आ जाएगा छः इंची, फिर ये कम हो जाएगा चार, फिर जब हम इस पे दो इंची पत्थर लगाएंगे तो फिर ये छः हो जाएगा। तो इस तरह से सारा साइज़ काम करता है। ये एरिया जो है इस पे आपको थोड़ा सा ध्यान देना है, इसकी कैलकुलेशन ज़रूर करनी है। ये आपका गलत चढ़ गया तो समझ लीजिए सारे स्टेप आपके ख़राब हो जाएंगे, आपको जीना तोड़ना पड़ सकता है। तो इस पे आपको खास ध्यान रखना है, सारे मार्जिन टाइल पत्थर का हिसाब लेकर के पहला स्टेप आप लगाएं। उसके बाद आप जो भी साइज़ का चल रहा है वही ये सब लगा दें, आपको किसी तरह की समस्या नहीं आएगी। तो दोस्तों डेमो में आपने देखा और उससे आप अच्छे से समझ गए होंगे कि किस तरह से आपको पहला स्टेप स्टार्ट करना है। पहला स्टेप स्टार्ट करने से दोस्तों आप आगे के स्टेप आसानी से कर सकते हैं, किसी तरह की आपको समस्या नहीं आएगी। और जैसे जैसे दोस्तों आप ये मार्किंग करते चलते हैं तो आपका जो टोटल एरिया है उससे भी आप इंची टेप लगा लगा के चेक करते रहें, ताकि अगर कोई फ़र्क आता है तो आप स्टेप में वही उनको मैनेज कर सकें और वाटर लेवल भी चेक करते चलें, ताकि किसी तरह की दो दोस्तों दिक्कत ना आए और साइज़ में किसी तरह का कोई डिफरेंस ना आए। और पक्के मसाले से दोस्तों आपको ये निशान लगाने सीमेंट से ये कभी भी उतरेंगे नहीं। और दोस्तों सीमेंट से निशान लगाने के और भी फ़ायदे हैं, जैसे जब हम इसमें शटरिंग करेंगे तो शटरिंग वाला जब शटरिंग करेगा तो उसके पास मार्किंग रहेगा, उसको पता रहेगा उस, उसको शटरिंग कहाँ से स्टार्ट करनी है, कितना लेवल डाउन रखना है और कितनी लंबाई या चौड़ाई की उसको शटरिंग करनी है, उसको आसानी रहेगी।
और जब हमारा स्टील वाला स्टील बांधेगा तो उसको भी काम करने में आसानी रहेगी। तो आप हमेशा ऐसे सीमेंट के ही निशान लगाएं, ये उतरेंगे नहीं। किसी चौक वगैरह की मदद से ना लगाएं, वो उतर जाते हैं और उसी वजह से दोस्तों काफ़ी जगह पे जो जीना है वो ख़राब हो जाता है, उसके साइज़ में डिफरेंस आ जाता है। तो जैसे अब ये देखिए हमने इसके अंदर मार्किंग कर दी, उसके बाद हम ये चौकी पे आ गए हैं, यहाँ हमारी चौकी बनेगी। तो यहाँ पे हम चौकी की मार्किंग कर देंगे और इस चौकी से बा-, बाद में दोस्तों ऊपर जैसे ये नीचे के फ्लोर से आ रहा है, फिर चौकी पे आ गए, चौकी से फिर हम टेरेस पे जाने के लिए इस तरह से हम घुमा के चौकी आ जाएगी। चौकी पे से दोस्तों फिर हम इसी तरह से इसी प्रोसीजर से ऊपर के स्टेप भी लगा देंगे। तो इस तरह से दोस्तों आप भी जहाँ भी जीने का आपको मार्किंग करना हो तो आप इस तरह से सारे मेजरमेंट करके सारे जो मार्जिन हैं उनका कैलकुलेशन करके इस तरह से पक्के निशान लगा करके आप जो स्टेप्स हैं उनको चढ़ा सकते हैं। अगले स्टेप में दोस्तों अगली वीडियो में मैं इसकी शटरिंग किस तरह से हम करते हैं, किन किन चीज़ों का ध्यान रखते हैं, अगली वीडियो में मैं इसकी शटरिंग करके दिखाऊंगा, वो भी मैं जल्द अपलोड कर दूंगा। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो इसको लाइक शेयर करना ना भूलिएगा। चैनल पर पहली बार आए तो इसको सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि इस चैनल पर आपको इसी तरह के वीडियोज़ मिलते रहेंगे। अगर आपके मन में कोई सवाल हो तो आप मेरे को कमेंट कर सकते हैं। और जल्द दोस्तों मैं इस जीने का किस तरह हम स्टील बांधते हैं, किस तरह इसकी कास्टिंग करते हैं, वो वीडियो भी अपलोड कर दूंगा। तो जल्द मिलते हैं दोस्तों नई वीडियो के साथ, तब तक जय हिंद।